आज हमारे पास है दो neck band, एक तो मिडनाइट ब्लैक एडिशन का है और दूसरा जो है वो नेवी ब्लू एडिशन का। और दोनों ही neck band जो है वो विंग्स ब्रांड की तरफ से है। आप देख सकते हैं इसका लोगो और बॉक्स में ऊपर की तरफ से लिखा हुआ है 5.0 एनेबल्ड और साइड में इसका स्पेसिफिकेशन मेंशन किया गया है। तो आप देख सकते हैं ऊपर में लिखा है 10 घंटे का प्लेबैक देगा और नीचे Bluetooth 5.0 और इसका नीचे ड्राइवर का साइज़ दिया हुआ है टेन एम एम का ड्राइवर और Google Assistant एनेबल्ड है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और देखेंगे इस बॉक्स को ओपन करके कि पैकेजिंग किस तरह से दिया है उन्होंने। तो चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं। तो ओपन करने के बाद आप लोग देख सकते हैं कि कुछ इस तरह से पैकेजिंग किया है और साथ में है चार एक्स्ट्रा एयर टिप्स। आपके कानों के साइज़ के हिसाब से आप लोगों को पहनना पड़ेगा ये, ताकि बेहतर साउंड क्वालिटी सुनाई दे और कान में पेन ना हो। और साथ में है एक यूज़र मैनुअल। यूज़र मैनुअल आप लोग ज़रूर पढ़ लीजिएगा। इसमें लिखा हुआ है कि आप कैसे अपने डिवाइस के साथ इसको पेयरिंग कर सकते हैं और उसके बाद म्यूज़िक कंट्रोल कीज़ के बारे में उन्होंने लिखा हुआ है कि वो जो तीन बटन है उसका क्या काम, और उसके बाद कॉल कंट्रोल्स मतलब आप कॉल को कैसे पिक कर सकते हैं उसके बारे में आप लोग पढ़ लीजिएगा। और उसके बाद चार्जिंग फंक्शन, ये बहुत अहम चीज़ है। आप ध्यान में रखिएगा कि ये जो neck band है ये लगातार पाँच घंटे तक चार्ज ना हो, इससे आपके जो बैटरी है वो ख़राब हो सकता है। ये दो घंटे लगता है फुल चार्ज होने में, तो इस बात को आप लोग ज़रूर ध्यान में रखिए। पहले तो हम इस neck band को खोल लेते हैं और देखिए काफ़ी stylish और premium लुक के साथ आता है और एक साइड में इसका ब्रांडिंग दिया हुआ है, विंग्स लोगो दिया हुआ है उन्होंने, और ये मैट फिनिश में आता है और मैग्नेटिक फंक्शन भी आप देखिए।
और ये केबल मैनेजमेंट काफ़ी अच्छी बात है। और दूसरी तरफ चार्जिंग पोर्ट है, किसी भी 5 वोल्ट चार्जर के साथ आप इसको चार्ज कर सकते हैं। और मल्टीफंक्शन की उसी तरफ है, तीन बटन से बीच का बटन पावर ऑन ऑफ है और साइड में प्लस और माइनस। इसके साथ आप गाना चेंज कर सकते हैं और वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हैं। और बीच का जो बटन है उसी के साथ आप डिवाइस को ऑफ कर सकते हैं और गूगल वॉइस असिस्टेंट का भी प्रयोग कर सकते हैं। और ये देख रहे हैं, थोड़ी देर दबाने के बाद ये पेयरिंग मोड में आया है, मतलब ब्लू और रेड लाइट जल रहा है। तो कई नेकबैंड में ये प्रॉब्लम होता है कि किसी में बेस ज़्यादा होता है तो किसी में ट्रेबल ज़्यादा होता है, लेकिन इसमें आपको एक बैलेंस्ड साउंड मिलेगा जो काफ़ी अच्छी बात है। और वो जो मिडनाइट ब्लैक वाला एडिशन है उसको हम खोल के देखेंगे और कुछ खास अंतर नहीं है, सिर्फ कलर का डिफरेंस है। और देखिए, जिसको ब्लैक पसंद है वो ब्लैक खरीदे और जिसको ब्लू पसंद है वो ब्लू खरीदे। हालांकि ये जो neck band है वो बहुत सारे कलर में अवेलेबल है, लेकिन ये ब्लैक वाला ज़्यादा डिमांडेबल है। देखिए अंदर भी वही चीज़ है और ये ईयर टिप्स का तो कलर ब्लैक ही होगा और इसमें भी ब्लैक कलर का जो यूज़र मैनुअल है और एक और इसके साथ आता है एक वन ईयर का रिप्लेसमेंट गारंटी कार्ड, जो काफ़ी अच्छी बात है। आप इसको पढ़ लीजिएगा, तभी आप समझ पाओगे कि ये आपको कैसे ये फैसिलिटी अवेलेबल होगा। और इसका बैक साइड में गाना का सब्सक्रिप्शन आप कैसे फ्री में पा सकते हैं वो भी लिखा हुआ है। ये तीनों स्टेप को फॉलो करके आप गाना का जो एप्लीकेशन है, वो एप्लीकेशन नहीं, जो सब्सक्रिप्शन है वो फ्री में आप पा सकते हैं। और एक बिल है, बाकी कुछ नहीं। दोस्तों ये प्रोडक्ट अगर अच्छे लगे तो इसका जो buying link है ये डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। दोस्तों चैनल में नए हो तो ज़रूर से लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।